हलो दोस्तों कैसे हैं आप सभी आशागरतियों के आप सब एकदम बढ़िया होंगे और अपने अपने कामों में व्यस्त होंगे तो आज मैं आचकी हूँ स्मार्ट विजन ग्लासीज का एक न्यू वीडियो लेकर और आजकी इस विडियो में मैं practical नहीं दिखाने वाली कूँं नहीं दिखाने वाली वह आपको आगे पता चलेगा है ना तो दो अभि एक ही फीचर बाकी है जो standby mode पर है है ना जो emergency mode जो as is standby mode का as उससे ये feature activate होता है अर emergency mode का क्या use है आईये जानतार है तो basically emergency mode में हम समझ सकते हैं कि अगर हमें कोई emergency है यानि मान लीजिए कि आप कहीं पे जा रहे हैं और रास्ते में आपके साथ कुछ गलत हुआ तो आपको अगर आपके पास ये smart vision glasses है तो आप stand by mode पे long press करेंगे अगर ये activate है ये काम कर रहे है ना आप phone से connected है तो आप ये कर सकते हैं आपको stand by mode पे long press करना है और तुरंत जो आपके सामने है अगर कोई आपके सामने खड़ा होगा या कुछ भी होगा आपके आसपास कोई board होगा उसकी photo सामने जिसका अपने number emergency mode में registered किया होगा उस पे whatsapp प जाएगी और दूसरी बात कि वो जो company है ठीक है company through call भी लगा दिया जाएगा जिसका number register होगा उससे आप connect कर सकते हो उससे आप बात कर सकते हो कि आपके साथ क्या हुआ है और इसका practical मैं इसलिए नहीं कर रहे है क्योंकि जो whatsapp पे photo और location जाती है वो company money कि आती है हैा तो जब हमें काम हो जब हमारे साथ कुछ हैसा हो तभी हमें इसे यूज करना चाहिए ऐसे ही हमें इसे use नहीं करना चाहिए तो मैंने practical नहीं किया है है तो यही है इसका theory है थारी्दा तो आई हूब आपको वीडियो पसंद आया अगर वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक करें, श्यार करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, थैंक यू